आज हम जिनकी बात करने जा रहे हैं उन्हें कौन नहीं जानता? मुजिक इंडस्री में रेविलूशन और इंडेपेंडेंट म्यूटिक को एक पहचान दिलाने वाले दे क्यूट दर्शन रावल जितने लोग इनके सिंगिंगे फैन हैं, उतने ही लोग इनके क्यूटने तो स्माइल के भी नमश्कार मैं हुँ शाक्षी गिदी और आप देख रहे हैं कमाल जिंदगी और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे दर्शन रावल के बारे में दर्शन रावल इंडिन सिंगिंग के एक यंग सिंगर और सॉंग राइटर हैं अपने हर गानी से लोगों का दिल जीतने वाले दर्शनाज लाखो दिलों की धड़कन है चोटी सी उमर में ही इन्हों ने तै कर लिया था कि मैं सिंगर ही बनूगा उनका जन्म 12 ऑक्टूबर 1994 को गुजरात के निफसारी जिले में हुआ उनका पूरा नाम दर्शन रावल देव भूमी रिपाठी है उनके परिवार में माता पिता और म्यूजिक से उन्हें बच्पन से ही बहुत प्यार रहा school group singing competition में जब उन्हें सबसे पीछे खड़ा कर दिया जाता था तब वो लोगों का attention पाने के लिए जोर-जोर से गाना शुरू कर देते थे उनकी इस आदत की वज़े से उन्हें ग्रुप से निकाल भी दिया जाता था school खतम होने के बाद दर्शन का admission engineering college में कर दिया गया लेकिन कभी exam में cheating तो कभी paper leak के वज़ा से उन्हें college से भी निकाल दिया गया दर्शन शाय थे लेकिन शरारते भी बहुत थे दर्शन के पिता writer है तो उनके पिता से फ्रेरित होकर poem और rhymes लिखनी शुरू कर दी जिने उन्होंने आगे चल कर खुद से compose भी किया और youtube पर channel बना कर अपनी singing के talent का showcase करना शुरू कर दिया वो अपनी अवास को सुंदर बनाने के लिए experience singer के गाने सुनते थे और अपनी शमता को सुधारने की कोशिश करते थे धीरे धीरे उन्होंने अपनी singing skills को improve किया और बड़े public event में गाने का मौका प्राप्त किया हाला कि दर्शन रावल की success का रास्ता काफी challenging भी रहा पहले वो गुजरात में गाने की कोशिश करने लगे लेकिन वहां music industry बहुत ही difficult थी तब उनके पैता ने भी उन्हें समझाया कि ये बहुत जादा competitive field है और उन्हें पूछा कि दर्शन कैसे वॉलिवुड में singing का सपना पूरा करेंगे तब दर्शन ने कहा कि वो YouTube पर independently काम करके एक दिन जरूर वो मुकाम हासिल करेंगे इसके कुछ वक्त बाद दर्शन को star plus के शो इंडिया raw star से audition के लिए call आया तब दर्शन को लगता था कि सारे reality show scripted होते हैं तो उन्होंने मना कर दिया लेकिन थोड़े वक्त बाद उनके पास फिर एक call आया जिसमें उन्होंने कहा कि वो अपने खुद के लिखे हुए गाने भी गा सकते हैं तब दर्शन ने एक try करने का सोचा और उनका selection भी हो गया फिर उन्हें Mumbai बुलाया गया और इस show ने उनके किस्मत ही बदल डाली लोगों को अपनी आवास का fan बना गए शो में इतनी सफलता मिलने के बाद उन्हें लगा अब तो रास्ता उतना मुश्किल नहीं होगा लेकिन उनका वॉलिवुट का रास्ता थोड़ा जादा ही मुश्किल था उन्होंने कई audition दिये लेकिन उन्हें हमेशा निराशा ही मिली धीरे धीरे उन्होंने अपनी शमता को साबित करने के लिए बहुत मेहनत की और गाने की कला को सुधार किया वे अपने दिल के साथ अपने सपनों का पीछा करते रहे सारे एफर्ट लगाने के बाद भी जब कोई जर्या उन्हें नहीं दिखा तब वो निराश होकर वापिस एहमदाबाद आकर अपने यूट्यूब पर इंडिपेंडेंटली गाने का सोचा पर कहते हैं ना मेहनत कभी बिकार नहीं जाती अपना लास्ट अटेंप्ट सोच कर दर्शन ने हिमेश रिशम्या को कॉल किया क्योंकि हिमेश ने दर्शन को शो के दौरान कहा था कि शो के बाद वो उन्हें वालिवूड में काम करने का मौका देंगे और यही उनका लाइफ चेंजिंग मूव्मेंट रहा उन्हें हिमेश ने कई मूवीज में गाने का मौका दिया और उसके बाद तो जैसे दर्शन ने मुढ कर पीछे ही नहीं देखा तब दर्शन को प्रेम रतन धन पायो तेरा सुरूर और सरम तेरी कसम जैसी बड़ी मूवीज में गाने का मौका मिला उसके बाद से उनके करियर ने एक उडान भरी और अपने गानों के जरी लोगों के दिल में चाप छोड़ने लगे। उसके बाद दर्शन ने वॉलिवोड ट्रैक जैसे चोकाड़ा और नी एक लड़की को देखा तो ऐसा लगा कभी तुम्हें और तेरे सिवा जग में जैसे सुपर हिट गानों में अपनी आवाज दी। दर्शन हर साल अपने बहुत सारे इंडिपेंडेंटली कंपोस्ट और रिटन गाने गाते हैं जो लोगों को बहुत पसंद आते हैं। दर्शन का रीसेंटली रिलीज हुआ सौंग माही ये जिन्ना सोना भी लोगों को बहुत इसके अलावा दर्शन इस साल एक बार फिर अपनी मूजिक अलबम दल 2.0 के साथ तयार हैं अपने फैंस का दिल जीतने के लिए। साल 2020 में भी दर्शन की मूजिक अलबम चिदाईयां लोगों को बहुत पसंद आई थी। दर्शन के मोस्ट हर्ट सॉंग्स में से तेरा जि सिंगर हैं उन्होंने अपने गानों के साथ साथ अपने चाहने वालों के दिलों में बसने का काम किया है। उन्होंने म्यूजिक कंपोजिंग के जरिया अपने सपनों को साकार किया है और आगे बढ़कर और भी बड़ी सफलताएं हासिल की। उनके कहानी हमें ये सिखाती ह कि अपने काम को लेकर clarity हो तो मेनत करने से फल मिलता ही है तो दोस्तों ये थी दर्शन रावल की कहानी उम्मीद करते हैं उनके यूँ ही बहतरीन songs और album आते रहें ऐसी ही प्रेधना दायक कमाल विडियोस के लिए देखते रहे कमाल जिन्दगी प्लीज लाइक शेर और सब्सक्राइब